जय हिंद मेरे प्यारे बच्चों। सबसे पहले तो आप सभी के लिए Dreamers Academy की पूरी टीम की ओर से हैप्पी Raksha Bandhan. और उसके बाद एक मेन इंपॉर्टेंट ये है कि लास्ट वाली वीडियो पर इतने सारे बच्चों के कमेंट हैं कि सर मेरा दो स्कूल में नाम दिखा रहा है, मेरा तो दस के दस स्कूलों की लिस्ट में नाम दिखा रहा है, अब मुझे करना क्या है और OFFLINE Counseling में पार्ट कैसे लेना है। देखो, आपने लास्ट वाली वीडियो शायद पूरी नहीं देखी थी, मैंने लास्ट जो भी OFFLINE Counseling का प्रोसीजर है वो कंप्लीट आपको बताया था। मैं बहुत जल्दी से थोड़े से शब्दों में इस चीज़ को और दोबारा से क्लैरिफाई कर दे रहा हूं कि जब हमारी Sainik School 2024 के OFFLINE Counseling की जो मेरिट लिस्ट फर्स्ट आई है उसमें दो ही ऑप्शन हो सकते हैं, या तो किसी बच्चे का नाम है ही नहीं या फिर किसी बच्चे का नाम है, ठीक है। और अगर बच्चे का नाम है तो उसका यह है कि हो सकता है उसका एक स्कूल में नाम हो, दो स्कूलों में नाम हो, चार स्कूलों में नाम हो या पांच स्कूलों में नाम हो। देखो, जिन जिन बच्चों ने क्लोज पोर्टल किया है, ठीक है, जिस बच्चे ने भी, चाहे वो सिक्स्थ का हो चाहे वो नाइन्थ का हो, जिस बच्चे ने भी क्लोज पोर्टल किया है वो तो बिल्कुल ही आउट हो गए काउंसलिंग से कि भैया उन्हें एडमिशन नहीं लेना है। अब आता है एक्सेप्ट और रिजेक्ट का कि आगे हमें करना क्या है, हमारे तो पांच स्कूलों में नाम दिखाई दे रहा है, हमें क्या करना है। तो मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था, इस बार भी वीडियो में बता रहा हूं, आप अपने, अगर आपको एडमिशन लेना है आप अपने डॉक्यूमेंटेशन वगैरह की कंप्लीट कर, उनको सबको, उन सारे डॉक्यूमेंट्स को कंप्लीट रखिए, क्योंकि जिस जिस स्कूल की मेरिट लिस्ट में आपके बच्चे का नाम है उस स्कूल के पास आपका डेटा है, उस स्कूल के पास आपकी मेल आईडी भी है, उस स्कूल के पास आपका फोन नंबर भी है। और मैंने लास्ट में भी बताया था वो स्कूल आपको कांटेक्ट करेंगे, चाहे वो बाई मेल करें, बाई मेल ही करेंगे। आपकी जो रजिस्टर्ड मेल आईडी है, जो आपने अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म फिल किया होगा Sainik School 2024 वाला, ठीक है, तो उसमें जो आपने मेल आईडी फिल की है उस मेल आईडी पे आपको मेल आएगा कि आपके बच्चे का नाम इस स्कूल में है, आप एक्सेप्ट करते हैं रिजेक्ट करते हैं। आपने रिजेक्ट कर दिया तो इसका सीधा साधा मतलब है कि आप इसमें एडमिशन नहीं लेना चाहते हैं, और आपने एक्सेप्ट कर दिया तो इसका मतलब है आप इसमें एडमिशन लेना चाहते हैं। OFFLINE Counseling का मतलब यह है कि उसमें बहुत सारे बच्चों का नाम है और ये काउंसलिंग लगातार तब तक चलती रहेगी, वो बच्चों को धीरे धीरे करके तब तक बुलाते रहेंगे जब तक कि उस स्कूल में जितनी भी सीट बची है वो सीट पूरी तरीके से कंप्लीटली फिल नहीं हो जाती। अब बात आती है कि सर हमारा पांच स्कूलों में नाम है और हम पांचों के पांचों को सेलेक्ट कर दे रहे। इसका मतलब यह है कि भैया आपके अंदर एक ऐसी ताकत है कि आप पांच के पांच स्कूलों में एक साथ पढ़ेंगे। आपको पढ़ना तो एक ही स्कूल में है, आपको एक्सेप्ट एक ही स्कूल को करना है।
पांच स्कूलों में नाम है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप पांच के पांचों को एक्सेप्ट कर सकते हैं। पांच स्कूलों में नाम है तो आप ये है कि आप उन पांचों में से किसी को सेलेक्ट कर सकते हैं कि मुझे इस वाले स्कूल में एडमिशन लेना है। हो सकता है मेरिट, अब आपने एक सेलेक्ट कर लिया, चार को आपने रिजेक्ट किया, एक को आपने एक्सेप्ट कर लिया। अब वहां से मेल आएगी कि आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो इस तारीख को आपको यहां पर आना है। अब वहां आप पहुंच जाते हैं या फिर वहां आप नहीं पहुंचते हैं और आपका बाई चांस जो फर्स्ट मेरिट लिस्ट है उसमें एडमिशन नहीं होता है, तो आपको बिल्कुल Counselling की तरह दोबारा दूसरी मेरिट लिस्ट में भी आपका नाम आ सकता है। लेकिन क्लोज पोर्टल किया तो कहानी खत्म। तो आप जो एक्सेप्ट करेंगे आपका डेटा, आप परेशान मत हो कि सर हम स्कूल से कांटेक्ट नहीं कर पा रहे हैं, हमें करना क्या है, हमें कुछ पता नहीं चल रहा। अरे अभी जो प्रिस्क्राइब्ड टाइम दिया था उन्होंने, मैंने लास्ट से लास्ट वीडियो में आपको पूरा डेटा दिखाया था कि पहली मेरिट लिस्ट कब तक खत्म होगी, दूसरी कब आएगी, वो वीडियो कंप्लीट देख लिया करो, उसमें सारी चीजें आराम से बता रखी हैं। आपका पूरा डेटा स्कूल के पास है, वो बाय मेल, हो सकता है फोन भी आए बट मेल आएगी, बाय मेल आपको आपकी रजिस्टर्ड मेल आईडी मिलेगी कि आपके बच्चे का नाम यहां पे है, आ, आप एक्सेप्ट करना चाहते हैं रिजेक्ट करते हैं। रिजेक्ट करते हैं तो खत्म कहानी हो गई। लेकिन अगर आप एक्सेप्ट करेंगे तो फिर आपको पूरा पता चलेगा कि भैया इस तारीख को मुझे यहां पर पहुंचना है, अपनी डॉक्यूमेंटेशन वगैरह ये सारी चीजें करवानी है, और उसके बाद एडमिशन हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, क्योंकि प्रोविजनल waiting list है, कंप्लीट तो अभी नहीं है। हो गया एडमिशन, ठीक है, बढ़िया बात है। नहीं हुआ तो आप फिर सेकंड राउंड के लिए भी कंसीडर करे जा सकते हैं, लेकिन क्लोज पोर्टल आपको नहीं करना है। पहले भी देखो यहां पे जो नोटिस आया था ना, ये जो नोटिस सेक्शन है AISSAC का, उसमें लेटेस्ट इंस्ट्रक्शन में यहां पे ये जो सेकंड वाला था नीचे, ये जो OFFLINE Counseling का था ये था, इसमें आपको प्रोविजनल waiting list जब मैंने आपको पूरा क्लैरिफाई किया था उसमें सारी की सारी डेट्स मैंने बताई थी। अगर आपको डेट नहीं पता, आप यहां से इस वाले ऑप्शन से डाउनलोड करके आप 10 की 10 मेरिट लिस्ट को डाउनलोड भी कर सकते हैं। अब दूसरा मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट पर बात करना चाहता हूं, वो है कि भैया नवंबर तक जाएगा मेरिट लिस्ट। आप अगर गवर्नमेंट Sainik School का सपना देख रहे हैं तो आपके बच्चे के मार्क्स कम से कम यार 250 तो होने चाहिए, अदरवाइज तो फिर न्यू Sainik School में ही है। और न्यू Sainik School का इतना ज्यादा आपके पास कोई क्राइटेरिया, कोई फीडबैक इतना अच्छा है नहीं, क्योंकि बहुत सारे सैनिक स्कूलों को तो अभी अभी मान्यता मिली है। ठीक है, गवर्नमेंट Sainik School का सपना देख रहे हैं तो आपके मार्क्स 250 से प्लस होने चाहिए। और अगर आप सेंट्रल स्टेट से हैं, जो इंडिया की सेंट्रल स्टेट्स हैं, तो आपके मार्क्स होने चाहिए सिक्स्थ के लिए 360 या उससे ऊपर। ठीक है, और वही सेम क्राइटेरिया आपका 300 प्लस वाला नाइन्थ में चलेगा और 260 प्लस वाला सिक्स्थ में चलेगा। ठीक है, दूसरी बात आप फिर बता रहा हूं मैं, आरएमएस के एप्लीकेशन फॉर्म का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है।
और अगस्त खत्म हो रहा है, नेक्स्ट मंथ आपके Sainik School, जो नेक्स्ट वाला Sainik School है 2025 के एग्जाम वाला, उसके एप्लीकेशन फॉर्म आ, आने वाले हैं। इंतजार इंतजार ऐसा ना हो जाए कि आपके बच्चे की तैयारी सब पिछली बार की तरह बेकार हो जाए। पिछली बार भी हमने दो महीने ही तैयारी की थी, आगे भी दो महीने ही तैयारी, ऐसा ना हो कि हम तो Counselling का वेट कर रहे थे और इस वजह से हमें टाइम नहीं मिला था। अपने बच्चे की प्रिपरेशन को स्टार्ट करिए, ठीक है, उसको एक अच्छी गाइडेंस दीजिए, उसको समय मिलना चाहिए ताकि वो कंप्लीट अच्छे से अपना सिलेबस पूरा करे, अच्छे से मॉक टेस्ट लगाए, अच्छे से प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्यूशन करने चाहिए और उसके लिए आपको उसकी प्रिपरेशन तैयार करानी पड़ेगी, जिसके लिए आप Dreamers Academy के प्रहार बैच में इनरोल हो सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको एप्लीकेशन का लिंक भी मिल जाएगा। अभी अराउंड 80% डिस्काउंट है प्रहार के दोनों ही बैचेस पर, चाहे वो सिक्स्थ क्लास का हो चाहे वो नाइन्थ क्लास का हो, जो आपको daily live plus recorded classes के साथ वीकली मॉक टेस्ट और प्रीवियस ईयर सॉल्यूशन के साथ साथ शाम को इवनिंग में लाइव प्लस रिकॉर्डेड क्लासेस के साथ आपके साथ Dreamers Academy खड़ा हुआ है। तो भैया जो भी प्रोसेस था आपको करना क्या है वो इसमें बता दिया है, और अगर मैंने जितने मार्क्स बताए हैं आपके मार्क्स उससे अगर कम हैं तो इंतजार में फिर ऐसा ना हो कि अगले साल का फॉर्म भी आ जाएगा, नवंबर इंतजार में चला जाएगा, दिसंबर का समय बीच में मिलेगा, एक महीने में कुछ नहीं होगा, रिवीजन भी पूरा अच्छे से नहीं होगा, फिर दोबारा से मार्क्स कितने आएंगे अगर पेपर में बैठोगे कि सर 300 में से इस बार भी 220 मार्क्स ही रह गए, या फिर नाइन्थ में 400 में से इस बार भी 250 या 300 या 280 मार्क्स रह गए, तो इसका कोई फायदा है नहीं, है नहीं। आपको किसी भी तरीके की अगर क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट ड्रॉप कर सकते हैं, वहां मैं हूं, मेरी पूरी टीम है आपके कमेंट में आपकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए। और एक बार फिर से सभी को Raksha Bandhan की बहुत बहुत शुभकामनाएं। जय हिंद, thank you.